गुड आफ्टूनू फ्रेंट्स जैसे एकफ ग्रूप आपको हमेशा बादा करता है कुछ नया, कुछ बहुत ही बैतरीन आपको दिखाना चाहता है आज हम आए हैं एरपोट रोड के उपर 4BH के फ्लैट जो जिरखपूर मैगडी चौक के बिलकुल एड जोइनिंग है प्रॉपर्टी का जो पोजैशन है वो नियर टू पोजैशन है ये 225 स्केर फिट का फ्लैट है हम आज एक्चुल फ्लैट भी देखेंगे और ये अभी हम सेंपल फ्लैट की तरफ है सेंपल फ्लैट को इन्होंने जैसा डिजाइन किया है इंटीरियर हर कस्टमर की अपनी चोईस है वो करवा सकते है इसमें ये ड्राइंग एरिया और वो डाइनिंग एरिया आ गया एक छोटा सा लॉबी एरिया भी दिया है बहुत इशांदर क्योंकि लॉबी में नॉर्मली क्या होता है कि आपका मोस्ट ओफ दा टाइम आपका लॉबी में निकलता है तो ड्राइंग डाइनिंग एंड लॉबी मोर स्पेशियस पार्टेशन करके इन्होंने दोनों डिवाइड किया हुआ है ब्योटिफल अब हम चलते हैं किचन की तरफ पेरलर किचन है है एटिक के फिटिंग रहेगी है तो complete मोडलर किचन है अप्लाइंस नहीं होंगे सब्स कर्स के पैंट्र यूनिट रहेगी you pvc डॉर लगा रहे हैं ताकि Maximum sunlight और मैक्सीमा एरली रहे और यह यह पीवीजी डोर्स होते हैं यह तफन ग्लासीज के साथ आते हैं ताकि इस साइलेंट भी रहीं अब हम चलते हैं रूम की साइट बेडरूम सेमी फ़र्नेश होंगे इसके अब वादरोप्स मिलेंगे अब हम दूसरे रूम की तरफ चलते हैं यह भी साइट अब हम दूसरे रूम की तरफ चलते हैं यह भी सेम साइज में है 11 x 16 मोर स्पेशियस यहां बेस्ट पार्ट क्या है कि जो क्लोजनेट वाद्रोप्स का काम किया गया है यह विर्गो की प्लाइबोड पर है विर्गो के लेमिनेट्स हैं इसके उपर और बात्रूम की जो फिटिंग्स हैं वो कोलर जैक्वर के साथ रहे हैं मौर स्पेशियस फूर्ड टाइज हैं यदि हम देखें पूरी हाइट तक टाइज हैं जिसकर करके सीलन सीपेज की कोई प्रॉब्लम नहीं आती और रूम काफी अच्छा स्पेशियस है सबसे बेस्ट पार्ट इस सोसाइटी में एक है इधर का बालकनी बिगर साइज का बालकनी रहेगा हम देखेंगे बालकनी वाओ वटए बालकनी फॉर भी एचके के अंदर अब यह थोड़ा सापको और वी देदेता हूं देखिए नियर टू पोजेशन है प्रॉपर्टी बिल्कुल तयार है प्रॉपर्टी ऑल्मॉस्ट छे से आट महिने में आपको फिनिश हो जाएगा और मिल जाएगा अब हम चलते हैं अगले रूम की तरफ यह हमारा नेक्स्ट रूम आ गया 11 by 13 कंप्री ने इसे डिजाइन किया एज एक किड्स रूम बट यह किड्स रूम नहीं 11 by 13 इसे गूट साइज ओफर दर लिविंग इसकी बात्रूम टाइल बहुत प्यारी है थ्रीडी लुक देती है यह वाट्रॉप क्लॉजनेट बीच में ही है तो आपका स्पेस नहीं लेते हम देखते हैं क्लॉजनेट की डैप्ट बहुत अच्छी है वाव फोर बीच के में नॉर्मली क्या होता है कि आपको बड़ी फैमिली है आप लोग जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो लोग बहुत ज्यादा प्रैफर करते हैं यह हमारा फोर्थ रूम जैसा हमने आपको बताया आप फोर बेडरूम है तो 11 बाइ 12 का साइज है इसका इसके साथ ड्यूल एंट्री है हम यह देख रहे हैं यह द्यूल एंट्री के लिए गेट है यहां से हम एक्सेस में ले सकते हैं बाहर का इसके साथ वाच्छूम अट्रैच रहेगा वाव इंटीर की बात करो तो प्रोजेक्ट का इंटीरियर बहुत अच्छा हुआ है मैं आपको इंवाइट करूँगा आप आईए सोसाइटी पर विजिट कीजिए आप देखिए कैसी एमेनिटी यह दे रहे हैं गेटिड है कलब है पारक है पावर बैक अप है लिफ्ट है बेस्मेंट पार्किंग है तो एक अफ ग्रूप आपको इंवाइट करता है आप दन्यवाद